हेलो फ्रेंड, मैं हूं Tabish खान, आप देख रहे हैं हमारा channel SKill India with Tabish. आज मैं आपके लिए लेके आया हूं बहुत ही अच्छा और इंटरेस्टिंग टॉपिक, जिसमें हम बात करेंगे यहाँ पर Department manager, Department manager की Jobs Duties And Responsibilities के बारे में। अपना वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएगा, ताकि जैसे जैसे हम जो जो नए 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 वीडियो लेके आ रहे हैं उसके नोटिफिकेशन आप तक पहले से पहले पहुंच सकें। ठीक है फ्रेंड, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलिए फ्रेंड, देर ना करते हुए अपने वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, जैसे कि सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि Department manager होता क्या है, ठीक है, क्योंकि अगर आप Retail स्टोर्स में काम कर रहे हैं, ठीक है, तो आपने ये बहुत ज़्यादा सुना होगा Department manager, ठीक है। तो एक्चुअल में Department manager का वर्क क्या होता है उसके रिगार्डिंग मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। फ्रेंड, Department manager जब भी आप किसी Retail स्टोर्स के अंदर जाते हैं, शॉपिंग मॉल के अंदर जाते हैं, डिपार्टमेंटल स्टोर्स के अंदर जाते हैं, तो वहां पर आप देखते हैं कि सबसे पहले आपको क्या दिखता है, प्रोडक्ट दिखते हैं। प्रोडक्ट के पास में आपको दिखते हैं आरएसए, ठीक है, या सेल्स एग्जीक्यूटिव, ठीक है, या फिर टीम मेंबर, ठीक है। उन टीम मेंबर्स के ऊपर जो वर्क करते हैं, ठीक है, जो टीम मेंबर्स को दिशा निर्देश देते हैं कि आप ऐसे काम करो, ठीक है, प्रोडक्ट की सप्लाई, प्रोडक्ट को मैनेज करना, ठीक है, प्रोडक्ट को रिफिल करना, प्रोडक्ट की डिस्प्ले लगाना, ठीक है, साइनेज लगाना, कौन सा प्रोडक्ट कहाँ पर लगेगा, ठीक है, फोकल पॉइंट को लगाना, ये सारी चीजें जो है ना मैनेज करनी पड़ती हैं, ठीक है। और ये मैनेज कौन करता है, एक डिपार्टमेंट का Department manager, ठीक है। तो एक डिपार्टमेंट है, उसको, उसके अंदर बहुत सारे जो है ना सीएसए या फिर टीम मेंबर वर्क कर रहे हैं, उसके ऊपर बहुत सारे टीएल वर्क कर रहे हैं, टीएल के ऊपर Department manager वर्क करता है, ठीक है। तो Department manager का वर्क होता है कि जो स्पेसिफिक एरिया दिया गया है उसको, ठीक है, जो स्पेसिफिक डिपार्टमेंट दिया गया है उसको कैसे कंपनी के रूल्स एंड रेगुलेशन के अकॉर्डिंग उसको मैनेज करना, ठीक है। मैनेज कैसे करना, अपनी टीम के द्वारा, ठीक है, उसको जो है ना प्रॉपर बना के रखना ताकि कोई भी प्रोडक्ट की कस्टमर को कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। हर प्रोडक्ट जो है ना स्कीम के अकॉर्डिंग वहां पर मौजूद हो, हर रैक में प्रोडक्ट रिफिल हो, ठीक है। प्रोडक्ट को कैसे मैनेज करना है, टीम को कैसे मैनेज करना है, वो सारा काम जो है अपनी टीम को संभालना, ठीक है, एक Department manager का अंडर में आता है, ठीक है। तो ये तो हो गया Department manager का वर्क, ठीक है। अब हम बात करते हैं स्टेप बाय स्टेप कि Department manager को किस किस स्टेप के हिसाब से वर्क करना होता है। जो भी Department manager होता है, ठीक है, उसकी एक अपनी एसओपी होती है, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसेस, ठीक है, जो उसको अपनी एक एसओपी दी गई उसको प्रॉपर फॉलो करना, ठीक है। उसके बाद में हमारा नेक्स्ट पॉइंट है केपीआई को फॉलो करना, ठीक है। केपीआई की फुल फॉर्म होती है की परफॉर्मेंस इंडिकेटर, ठीक है। तो केपीआई के अब मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, केपीआई में हम सबसे ज़्यादा क्या निकालते हैं कि कन्वर्जन को निकालना, बास्केट साइज को निकालना, डेली सेल्स रिपोर्ट को निकालना, ठीक है, इस टाइप की चीज़ें केपीआई के अंदर आती हैं। अब फ्रेंड आप सोच रहे होंगे कि केपीआई में बास्केट साइज और कन्वर्जन क्या होता है, तो फ्रेंड इसके रिगार्डिंग मैंने आपके आराम के लिए इसके ऊपर डीपली बहुत ज़्यादा जो है ना अच्छे से और काफ़ी अच्छे से मैंने इसमें समझाया भी है, ठीक है। तो इसके रिगार्डिंग मैंने जो है एक पहले से वीडियो सबके जो है ना सेपरेट बना दिए हैं, ठीक है। आप मेरे पुराने वीडियो पर जाकर वो देख सकते हैं। इसके बाद में हम बात करते हैं कि केपीआई तो मैंने आपको बता दिया कि आप वहां पर जाकर देख सकते हैं जो Department manager का केपीआई है, ठीक है, conversion, basket size, daily sales report, इनको डेली बेसिस पर मेंटेन करना, ठीक है। अगर कहीं पे कमी आ रही तो उसको जो है ना सुधारना, ठीक है, एक Department manager का वर्क होता है अपने डिपार्टमेंट को सही तरीके से लेके चलना, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट है कि जो भी Department manager है, ठीक है, उसको अपने केआरए को फॉलो करना, जो भी की Responsibilities एरिया दिया गया है, ठीक है, जो उसको रिटर्न तौर पर अपना केआरए दिया गया उस केआरए को फॉलो करना। उसके बाद में हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि जो भी आपको टीम दी गई उसको मोटिवेट करते रहना, ठीक है, कि कोई भी अगर सेल्स पर्सन है, ठीक है, वो डीमोटिवेट हो रहा है तो उसको मोटिवेट करना कि वो अच्छे से काम कर सकता है। अगर किसी भी एम्प्लॉय के ऊपर जो है ना बर्डन, एक्स्ट्रा बर्डन आ गया है काम का, तो उसको दूसरे जो टीम मेंबर्स हैं उनके ऊपर डिवाइड कर देना, ठीक है, बांट देना, तो जिससे कि जो एक पर्सन है उसके ऊपर ज़्यादा वजन ना पड़े, ठीक है। यहाँ पर हम इस चीज़ को भी ध्यान रखेंगे जो भी हमें टीम दी गई है, ठीक है, उस टीम के साथ में हमें अच्छे से वर्क करना है, साथ ही अपने टीम को मोटिवेट भी करते जाना है, ठीक है। इस चीज़ के ऊपर भी हमें अच्छे से फोकस करके रखना पड़ेगा। उसके बाद में बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि फ्रेंड जो भी हमें स्टॉक मिलता है, ठीक है, एक डिपार्टमेंट में एक Department manager के अंडर में जितना स्टॉक आता है, ठीक है, तो हमें क्या करना है, अपने स्टॉक की डेली जो है ना काउंटिंग करवानी है। डेली डेली करवा सकते हैं, वीकली करवा सकते हैं, ठीक है, मंथली भी करवा सकते हैं, जैसे अकॉर्डिंग टू company Policy, ठीक है, कंपनी की Policy के अनुसार आपको क्या करना है, अपने स्टोर में जितना भी प्रोडक्ट्स लगा है, ठीक है, सेक्शन वाइज, ठीक है, तो उसमें क्या करना है, अपने जो टीएल है उनको दिशा निर्देश देना है, ठीक है, और वो टीएल जाके टीम लीडर जो भी टीम मेंबर्स होंगे उनको जाके बताएंगे, ठीक है, कि आप जो है ना अपने जो भी स्टॉक है उसका काउंटिंग करके दीजिए, फिजिकल काउंट करके दीजिए, ठीक है। उस फिजिकल काउंट का डेटा निकालना, उसको जो है ना आपका जो कंप्यूटर में जो सॉफ्ट कॉपी होती है उससे जो है ना उसका मिलान कराना है, ठीक है। अगर आपका कहीं पे भी ऊपर नीचे आ रहा है, जैसे शॉर्ट आ रहा है, तो आपको दोबारा काउंट करवाना है कि हो सकता है किसी के जो है ना गिनती में कोई ऊपर नीचे हो गया हो फिजिकल काउंट में, ठीक है, तो आपको दोबारा काउंट करवा के देखना है। अगर वो स्टॉक सही आ जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, एक्सेस आ जाता है तब भी कोई दिक्कत नहीं। अगर फिर से शॉर्ट आ रहा है तो फिर उसको शॉर्ट जो है ना वहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको वहाँ पर काउंट करना है, ठीक है, अपने स्टॉक को। उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड, अपने स्टॉक को जो है, जो भी हमने स्टॉक काउंट किया है, ठीक है, उसका एक रजिस्टर बना के रखना, ठीक है। उसमें एक सेपरेट रजिस्टर हमें अलग भी बना के रखना, जिसमें हमें क्या करना है कि हमारा जितना भी स्टॉक काउंट हुआ है उसमें उस स्टॉक का डैमेज पीस कितने हैं, ठीक है, डिफेक्टेड पीस कितने हैं, कितने पीस श्रिंकेज हो गए हैं, ठीक है, उसका एक हमें अलग जो है ना रजिस्टर बना के रखना, उस रजिस्टर को डेली मेंटेन करके रखना, ठीक है। ये भी Department manager के अंडर ही आता है, ठीक है। तो इस चीज को भी जो भी कंपनी की Policy उसके अकॉर्डिंग फॉलो करना, ठीक है। इसके बाद मैं बात करता हूँ मैं नेक्स्ट पॉइंट। फ्रेंड जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है वो है अपना जो सेल्स टारगेट आया है आपका, ठीक है, जो मंथली टारगेट आया है, ईयरली टारगेट आया है, उसको अच्छे से अचीव करना, ठीक है, अपने टारगेट को कंप्लीट करना, ठीक है, वो भी Department manager के अंडर ही आता है, ठीक है। जो भी Department manager है उसको जो टारगेट दिया गया है उसको उसे उस टारगेट को अपने टाइम के अकॉर्डिंग उसको जो है अचीव करना, ठीक है। उसके बाद में है कि अपने Department manager को एक चीज़ का और ध्यान रखना है, जो भी स्टाफ मॉर्निंग में या फिर उसके बाद जो भी सूटेबल उसके पास जो टाइम हो, ठीक है, उस टाइम के अकॉर्डिंग उसको जो Department manager है, ठीक है, उसको अपने स्टाफ की मीटिंग लेना चाहिए, ठीक है। मॉर्निंग में ले सकता है, मीटिंग में जो भी प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, कॉन्फ्लिक्ट आ रहे हैं, ठीक है, ग्रीवियंस आ रहा है, ठीक है, इस सब का रेजोल्यूशन करना, ठीक है, जो जो नई नई स्कीमें आ रही हैं उसके बारे में बताना, ठीक है, ये सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना होता है, ठीक है। तो ये सब आप डिस्कस करेंगे मीटिंग में, ठीक है, जब आप स्टाफ की मीटिंग लें तो वहाँ पर इस चीज़ को डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी एक Department manager के Jobs Duties के अंदर आती है, ठीक है फ्रेंड। एक चीज़ का और हमें यहाँ पर Department manager में अगर हम वर्क कर रहे हैं तो उस चीज़ का हमें और ध्यान रखना है कि हमारे पास जो भी प्रोडक्ट है, ठीक है, उसकी हमें जो है ना डेली एक चीज़ की जो है ना रिपोर्ट बना के रखनी होती कि हमारे पास कितने प्रोडक्ट ऐसे हैं जो फास्ट मूविंग है, जो ज़्यादा जल्दी बिक जाते हैं, और कौन से ऐसे प्रोडक्ट हैं जो स्लो मूविंग है, इसकी भी हमें रिपोर्ट बना के रखनी होती है, ठीक है। हमारे स्टोर के अंदर स्कीम ऑफर जो भी चल रहा है डेली बेसिस पर, उनका हमें प्रॉपर ध्यान रखना है कि जब भी हम स्टोर्स के अंदर जाते हैं, ठीक है, तो हमें डेली के डेली स्कीम को चेक करवा के रखना है कि जो भी स्कीम हमारे पास आई है क्या वो एक्चुअल में उस प्रोडक्ट के ऊपर चल रही है, ठीक है। और एक्चुअल में हमें ये चीज़ भी चेक करके रखना है कि जो स्कीम वहाँ पर लगी है क्या वहाँ पर वो प्रोडक्ट अवेलेबल है, ऐसा तो नहीं वो प्रोडक्ट कहीं स्टॉक में इन्वेंट्री में पड़ा हुआ है, ठीक है। तो हमें क्या करना, उस प्रोडक्ट को वहाँ से निकलवा के उस जो डिस्प्ले एरिया है वहाँ पर उसको लगवाना है, ताकि वो कस्टमर की नज़र तक आसानी से पहुँच सके और कस्टमर उसका फ़ायदा उठा सके, ठीक है, और जिससे हमारे स्टोर की सेल भी बढ़े और साथ ही साथ कस्टमर से हमारे जो रिलेशनशिप है वो भी अच्छे बन सके, ठीक है। तो ये भी Department manager जो है ना उसके अंडर में वर्क आता है। इसके बाद में हम बात करते हैं कि Department manager बनने के लिए क्या क्या कितनी एजुकेशन की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो फ्रेंड अगर आप कहीं पर Department manager के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको ट्वेल्थ पास प्लस ट्वेल्थ पास होना चाहिए। अगर आप ग्रेजुएशन परसुइंग कर रहे हैं तो भी चलेगा, ठीक है, या फिर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट है तो बहुत अच्छी बात है। उसके साथ में अगर आपने बीबीए या फिर एमबीए कहीं से कर रखा है, ठीक है, तो आपके लिए ये प्रेफरेंस रहेगा, ठीक है, एक Department manager की जॉब के लिए। उसके बाद में अगर आपके पास किसी कंप्यूटर का डिप्लोमा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आपको कंप्यूटर पे वर्क करने का रहेगा, ठीक है, आपको अपनी डेली सेल्स रिपोर्ट बनानी होगी एक्सेल शीट के ऊपर, ठीक है, कंपनी के सॉफ्टवेयर होंगे उसको भी चलाना होगा, ठीक है, तो इसके लिए आपको कंप्यूटर की जानकारी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए। तो ज़रूरी है कि आपने कहीं से भी कंप्यूटर का कोर्स किया हो, ठीक है। इसके बाद में हम बात करते हैं यहाँ पर कि आपको यहाँ पर कितना एक्सपीरियंस चाहिए Department manager के लिए अप्लाई करने के लिए। तो फ्रेंड कम से कम आपको दो से और पाँच साल के बीच में आपको रिटेल स्टोर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए, जिससे कि आप यहाँ पर अप्लाई कर सकें, ठीक है, एक Department manager के लिए, ठीक है फ्रेंड। इसके बाद हम सैलरी की बात कर लेते हैं। फ्रेंड जो Department manager होता है उसको सोलह से तीस हज़ार रुपये के बीच में आसानी से सैलरी मिल जाती है, ठीक है फ्रेंड। तो फ्रेंड ये जो मैंने चीज़ें आपको बताई ये एक्चुअल मैंने अपने हिसाब से एक्चुअल आपको बताई, लेकिन जो आपके किसी स्टोर के अंदर अगर आप इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन अप्लाई जो होती है ना वो अलग हो सकती है, ठीक है। कंपनी की Policy रूल्स एंड रेगुलेशन अलग हो सकते हैं, हर स्टोर का अपना रूल्स एंड रेगुलेशन Policy अलग होती है, ठीक है। तो उसी हिसाब से वो उनकी सैलरी होती है, फिर उसी हिसाब से वो एक्सपीरियंस मांगते हैं, ठीक है। उनका इंटरव्यू क्राइटेरिया जो होता है ना वो थोड़ा अलग होता है, चेंज होता है। तो ऐसा नहीं है कि जो मैंने आपको एक चीज़ बताई वो हर जगह आपको यही मिलेगी, ठीक है। तो थोड़ा बहुत इसमें चेंज हो सकता है, ठीक है फ्रेंड। तो इसके लिए आप कतई भी परेशान ना हो, ठीक है। और जो बेसिक चीज़ें थी वो मैंने आपको यहाँ पर बता दी कि Department manager की क्या Jobs Duties And Responsibilities होती हैं। अगर फ्रेंड आपको हमारे द्वारा जो हम जानकारी आपको देते हैं अगर आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगता है।